अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।
navratri के पहले दिन माँ दुर्गा के प्रथम रूप शैलपुत्री का पूजन किया जाता है। मान्यता है कि शैलपुत्री पर्वतराज हिमालय की बेटी हैं। navratri में शैलपुत्री पूजन का विशेष महत्व है। मान्यता है कि इनके पूजन से मूलाधार चक्र जागृत हो जाता है। कहते हैं कि जो भी भक्त श्रद्धा भाव से माँ की पूजा करता है उसे सुख और सिद्धि की प्राप्ति होती है। कौन है माँ शैलपुत्री? पौराणिक कथा के अनुसार माँ शैलपुत्री अपने पिछले जन्म में भगवान शिव की अर्धांगिनी और दक्ष की पुत्री थी। एक बार जब दक्ष ने महायज्ञ का आयोजन कराया तो इसमें सारे देवताओं को निमंत्रित किया गया, परंतु भगवान शंकर को नहीं बुलाया गया। उधर सती यज्ञ में जाने के लिए व्याकुल हो रही थी। शिव जी ने उनसे कहा कि सारे देवताओं को निमंत्रित किया गया है लेकिन उन्हें नहीं, ऐसे में वहां जाना उचित नहीं है। सती का प्रबल आग्रह देखकर भगवान भोलेनाथ ने उन्हें यज्ञ में जाने की अनुमति दे दी। सती जब घर पहुंची तो वहां उन्होंने भगवान शिव के प्रति तिरस्कार का भाव देखा। दक्ष ने भी उनके प्रति अपमानजनक शब्द कहे। इससे सती के मन में बहुत पीड़ा हुई। वे अपने पति का अपमान सह न सकी और यज्ञ की अग्नि से स्वयं को जलाकर भस्म कर लिया। इस दारुण दुख से व्यथित होकर शंकर भगवान ने उस यज्ञ को विध्वंस कर दिया। फिर यही सती अगले जन्म में शैलराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्मे और शैलपुत्री कहलाई। मां शैलपुत्री का रूप। मां शैलपुत्री को करुणा और ममता की देवी माना जाता है। शैलपुत्री प्रकृति की भी देवी हैं। उनके दाहिने हाथ में त्रिशूल और बाएं हाथ में कमल का फूल है। शैलपुत्री का वाहन वृषभ यानी कि बैल है। कैसे करें शैलपुत्री की पूजा? navratri के पहले दिन स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। पूजा के समय पीले रंग के वस्त्र पहनना शुभ माना जाता है। शुभ मुहूर्त में कलश स्थापना करने के साथ व्रत का संकल्प लिया जाता है। कलश स्थापना के बाद मां शैलपुत्री का ध्यान करें। मां शैलपुत्री को घी अर्पित करें। मान्यता है कि ऐसा करने से आरोग्य मिलता है। navratri के पहले दिन शैलपुत्री का ध्यान मंत्र पढ़ने के बाद स्तोत्र पाठ और कवच पढ़ना चाहिए। शाम के समय maa shailputri की आरती कर प्रसाद बांटें।